हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ चार बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स। दो हैं इन्फिनिक्स की तरफ से, एक रेडमी और चौथा रियलमी की तरफ से। तो इस वीडियो में मैं इन चारों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन चारों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन चारों में से कौन से लेना चाहिए। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं दस हज़ार से नीचे, तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाले Hot 8 के बारे में। दोस्तों ये आपको मिल जाएगा नौ हज़ार में। पहले तो इसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा कम थी, सिर्फ सात हज़ार का ही आपको मिलता था, लेकिन अब इसकी रेट बढ़ गई, आपको नौ हज़ार में मिलता है। लेकिन इस मोबाइल में जो आपको खूबियाँ दी गई हैं उनमें सबसे पहले इसकी डिस्प्ले है। डिस्प्ले साइज़ आपको मिलता है इसमें साढ़े छः इंच का, जो कि एक I P S H D plus display है नॉच वाले डिज़ाइन के साथ। डिस्प्ले के कलर्स इसके अंदर आपको नॉर्मल दिए गए हैं, बाकी साइज़ और डिज़ाइन इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले काफ़ी अच्छी दी गई है। दूसरी खूबी जो इसके अंदर आपको मिलती है वो है इसकी रैम और स्टोरेज। इसमें आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। पहले तो ये सात हज़ार के हिसाब से काफ़ी अच्छी चीज़ थी इसके अंदर, लेकिन जब से इसकी कीमत बढ़ गई साढ़े आठ नौ हज़ार का ये आपको मिलता है, तो ये चीज़ इसमें अब नॉर्मल है। डिज़ाइन दिया गया है प्लास्टिक के टाइप का, लुक वाइज डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगता है। पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का, तीसरा दिया गया है लो लाइट सेंसर, फ्रंट है आठ मेगापिक्सल का। कैमरा इसके अंदर आपको नॉर्मल मिलता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है बैक पैनल पे। लेफ्ट साइड पर मिलती है सिम की ट्रे, जिसमें दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ इसमें आपको टाइप सी पोर्ट नहीं मिलता, इसमें कमी है। बाकी दोस्तों ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी नहीं करता। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर का बटन, ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो बिल्कुल प्लेन डिज़ाइन है। अब इस मोबाइल में जो आपको तीसरी खूबी जो मिलती है वो है इसकी बैटरी। बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। बैटरी बैकअप इस मोबाइल में आपको एक दिन का आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा दोस्तों प्रोसेसर दिया गया है मीडियाटेक का पी ट्वेंटी टू। तो अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इस मोबाइल में आपको दिक्कत होगी, ये मोबाइल नॉर्मल यूज़ के हिसाब से है। तो दोस्तों देखा जाए तो तीन चीज़ इसमें काफ़ी अच्छी हैं। सबसे पहला डिस्प्ले साइज़ काफ़ी बढ़िया है, दूसरा इसके अंदर आपको बैटरी अच्छी दी गई है, तीसरा इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज अच्छी मिल जाती है। बाकी डिज़ाइन को लेकर मुझे ये मोबाइल नॉर्मल लगा और प्रोसेसर इसके अंदर आपको नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ही दिया गया है। कैमरा भी इसके अंदर आपको नॉर्मल मिल जाता है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन्फिनिक्स के Hot 8 में। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है इन्फिनिक्स का Hot 9, जो इसके बाद लॉन्च हुआ है। ये भी आपको साढ़े आठ हज़ार में मिलता है। तो कीमत इसकी सेम है लगभग Hot 8 की तरह। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो पहली खूबी मिलती है वो है इसकी रैम और स्टोरेज, जो आपको Hot 8 की तरह मिल जाती है, चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। अब इस मोबाइल में जो आपको दूसरी खूबी मिलती है वो है इसकी डिस्प्ले। इसके अंदर आपको साढ़े छः इंच के आसपास ही डिस्प्ले मिलती है, लेकिन डिज़ाइन इन्फिनिक्स के Hot 8 से ज़्यादा अच्छा है। पंच होल कैमरा दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर। इसी के साथ इसमें दोस्तों I P S H D plus display मिलती है, लेकिन अगर आप कलर्स देखेंगे तो इसकी डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी है Hot 8 से। तो डिस्प्ले का डिज़ाइन भी और कलर्स जो सबसे ज़्यादा मेन हैं वो आपको इसमें काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। इसके अलावा इसके अंदर आपको जो तीसरी खूबी मिलती है वो है इसका डिज़ाइन। कलर इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, आप देख सकते हैं। वैसे इसमें भी प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है, लेकिन ग्लास लुक आपको इस रेंज में किसी भी मोबाइल में देखने को नहीं मिलता। तो लुक वाइज डिज़ाइन इसका भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है। पीछे की तरफ चार कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, चौथा लो लाइट सेंसर। फ्रंट है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इसमें भी सिम की ट्रे ऐसी दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं Hot 8 की तरह। लेकिन कमी वही है, टाइप सी पोर्ट इसके अंदर भी आपको नहीं दिया गया। ये मोबाइल भी फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको जो चौथी खूबी मिलती है वो है इसकी बैटरी। बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इसके अंदर भी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। लेकिन प्रोसेसर वही दिया गया है मीडियाटेक का पी ट्वेंटी टू। तो अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इस मोबाइल में भी आपको दिक्कत होगी। लेकिन इन्फिनिक्स के Hot 8 के कंपेरिजन में ये मोबाइल कुछ चीज़ों में ज़्यादा अच्छा है। सबसे पहले इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी, डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा दिया गया है Hot 8 से। दूसरा इसके अंदर आपको बैक का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा मिल जाता है। तीसरा बैटरी अच्छी दी गई है और चौथा इसके अंदर आपको कैमरा Hot 8 से ज़्यादा अच्छा दिया गया है। तो दोस्तों देखा जाए तो इन्फिनिक्स के Hot 8 से ये मोबाइल ज़्यादा अच्छा है। अब Hot 8 आपको साढ़े आठ या नौ हज़ार में मिलता है और ये साढ़े आठ हज़ार में, तो ये मोबाइल ज़्यादा बेटर है Hot 8 से, क्योंकि कीमत भी कम है और बराबर है और Features भी ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ जो कि है Redmi 8। ये आपको मिल जाएगा दोस्तों साढ़े नौ हज़ार में। पहले ये आठ हज़ार का था, इसकी कीमत पंद्रह सौ बढ़ गई। अब जो इस मोबाइल में आपको खूबियाँ दी गई हैं उनमें सबसे पहले इसकी डिस्प्ले है। इसमें आपको सवा छः इंच के आसपास डिस्प्ले मिलती है, सिक्स पॉइंट टू इंचेस के आसपास। इसके अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है, I P S H D plus display है। वैसे दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी में और डिज़ाइन में इन्फिनिक्स का Hot 9 ज़्यादा अच्छा है इस मोबाइल से। इसके अलावा इसके अंदर भी आपको चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है। लेकिन इसका जो डिज़ाइन है लुक वाइज वो सबसे ज़्यादा अच्छा है। आप देख सकते हैं ब्लू कलर इसका बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। हालांकि इस पर भी स्क्रैचेस काफ़ी आसानी से आ जाते हैं, लेकिन दोस्तों लुक वाइज तो डिज़ाइन इसका बेस्ट है। पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है बारह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का, फ्रंट है आठ मेगापिक्सल का। कैमरा भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। वैसे कैमरे के अंदर ये मोबाइल मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे, इसमें भी दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ इसमें आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है। ये इसमें खूबी है जो बाकी की किसी मोबाइल में आपको नहीं मिलती। इसी के साथ ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी करता है, तो आप एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं अलग से ख़रीद के। ऊपर की तरफ I R blaster दिया गया है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस मोबाइल में जो आपको बैटरी दी गई है वो मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर भी आपको आराम से मिल जाता है। लेकिन कमी यह है प्रोसेसर वही दिया गया है स्नैपड्रैगन फोर थर्टी नाइन। तो अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो दिक्कत नहीं होगी, लेकिन हैवी यूज़ के अंदर इस मोबाइल में भी आपको दिक्कत होगी। तो बाकी दोनों मोबाइल्स की तरह जो हमने अभी देखे इससे पहले, इसके अंदर भी आपको वही कमी मिलती है। तो दोस्तों देखा जाए तो अगर आपको रेडमी पे भरोसा है, सबसे ज़्यादा अगर आपके लिए डिज़ाइन मैटर करता है, इसी के साथ आपको अच्छा कैमरा और बैटरी चाहिए तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन दोस्तों डिस्प्ले इससे ज़्यादा अच्छी आपको इन्फिनिक्स के Hot 9 में मिल जाती है, उसकी कीमत भी एक हज़ार कम है। रैम और स्टोरेज भी आपको Hot 9 में इसके बराबर मिल जाती है और उसकी कीमत कम है। इसी के साथ बैटरी भी Hot 9 में आपको इसके बराबर दी गई है। तो ज़्यादातर चीज़ों में Hot 9 ज़्यादा अच्छा है, लेकिन डिज़ाइन, कैमरा ये दो चीज़ें आपको Redmi 8 में बहुत अच्छी मिलती हैं। बाकी इस मोबाइल की मुझे सबसे बड़ी कमी यही लगी, कीमत तो इसकी साढ़े नौ हज़ार के आसपास है, लेकिन इसके अंदर आपको प्रोसेसर इतना अच्छा नहीं दिया गया। प्रोसेसर इसके अंदर अगर अच्छा होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है Realme Narzo 10a। दोस्तों ये साढ़े आठ हज़ार का लॉन्च हुआ था, अब इसकी भी पाँच सौ कीमत बढ़ गई, आपको मिल जाएगा नौ हज़ार में। इसमें आपको रैम और स्टोरेज कम मिलती है, तीन जी बी की रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज दी गई है। तो रैम और स्टोरेज तो आपको Hot 9 में ही सबसे कम कीमत में ज़्यादा मिल जाती है। लेकिन इस मोबाइल में जो आपको खूबियाँ दी गई हैं उनमें सबसे पहले इसकी डिस्प्ले है। इसमें भी आपको साढ़े छः इंच की डिस्प्ले मिलती है, I P S H D plus, लेकिन डिज़ाइन है नॉच वाला, तो डिज़ाइन तो Hot 9 का हिस्सा ज़्यादा अच्छा है, लेकिन कलर्स इसके अंदर भी आपको काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। डिज़ाइन इसके अंदर आपको मिलता है हार्ड प्लास्टिक के टाइप का, काफ़ी बड़ी रियलमी की ब्रांडिंग मिल जाती है राइट साइड पर, लेकिन हार्ड प्लास्टिक है तो इस वजह से इस पर आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम बहुत कम मिलती है इन सभी मोबाइल्स के कंपेरिजन में। तो सबसे कम स्क्रैचेस आपको इस मोबाइल पर देखने को मिलते हैं बाकी सभी मोबाइल्स के कंपेरिजन में। फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, पीछे की तरफ तीन कैमरे मिल जाते हैं, जिसमें पहला है बारह मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है पाँच मेगापिक्सल का। कैमरा मुझे इसका नॉर्मल लगा, सबसे बेस्ट कैमरा लगा मुझे Redmi 8 का। इसमें भी आपको लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे मिलती है, जिसमें दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ टाइप सी पोर्ट नहीं दिया गया, ये इसमें कमी है, ना ही ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता। राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर का बटन, ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो बिल्कुल प्लेन डिज़ाइन है। इसके अलावा दोस्तों बैटरी इसके अंदर आपको दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। बैटरी बैकअप इस मोबाइल में भी आपको एक दिन का आराम से मिल जाता है। बैटरी में ये मोबाइल भी बहुत अच्छा है, सारे ही मोबाइल्स बैटरी में बहुत अच्छे हैं। लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर दिया गया है वो मिलता है मीडियाटेक का जी सेवेंटी प्रोसेसर। तो अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इस मोबाइल में आपको सबसे अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। प्रोसेसर इस मोबाइल में आपको सबसे बेस्ट दिया गया है इन सारे मोबाइल्स में, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन सारे मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन सब में से कौन से लेना चाहिए कौन से नहीं। तो सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपको इन्फिनिक्स पे ज़्यादा भरोसा है, रेडमी पे या फिर रियलमी पे। इसके बाद जो आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, मोबाइल की डिस्प्ले, रैम और स्टोरेज, तो इन तीन चीज़ों के लिए आप इन्फिनिक्स का Hot 9 ले लीजिएगा। सबसे कम कीमत में वो मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मोबाइल में डिज़ाइन ही सबसे ज़्यादा मैटर करता है और आपको कैमरा सबसे अच्छा चाहिए तो आप Redmi 8 ले लीजिएगा। Redmi 8 आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन इन सब में ओवरऑल देखा जाए तो सबसे बेस्ट मोबाइल है Realme Narzo 10a, जिसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत अच्छा मिल जाता है। तो अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको हैंग होने की दिक्कत बिल्कुल पसंद नहीं है, तो सबसे ज़्यादा स्मूथ परफॉर्मेंस आपको रियलमी के Narzo 10a में मिलती है। अच्छे प्रोसेसर के लिए आप Realme Narzo 10a खरीदिएगा। तो बैटरी, डिस्प्ले और रैम और स्टोरेज के लिए Hot 9, बैक डिज़ाइन और कैमरे के लिए Redmi 8 और प्रोसेसर के लिए Realme Narzo 10a। मुझे इन सब मोबाइल्स में सबसे ज़्यादा बेस्ट लगा Narzo 10a, उसके बाद इन्फिनिक्स का Hot 9। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन सब में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।